सब्सक्राइब करें और इसी कारण मैंने यहां पर उगे नाम गर्जिक कर दिया यहां सुतंता संगाम सेनानियों की जन्म भूनी है वही यदि हम बरतमान में देखें तो भारत की सेना में हमें उत्रा खंड की बड़ी संचाले लोग देखने को मिलते हैं ऐसे मैं मानता हूं कि यह सिर्फ देव भूमी नहीं है बलकि मेरे इनुसार किस भूमी को बीर भूमी करना यह अच्छियोग भूमी नहीं होगा जैसा मैंने पहले भी कहा सच्पूची हराज्य मेरे हर्दय के बहुत करीम है और जब मैं उत्राखंड के लोकप्रीय मुख्यमंत्री पुसकर सिंगी धामी के इस राज्य को लगातार नई उचाईयों पर ले जाने का प्रयास करते हुए देखता हूं और इसके पहले मैंने जबंत्रिंगे रावत को भी देखा है तो सच मुझ मेरा हर्दय बहुत ही प्रफुली तुमतर है आप सब के मुख्यमंत्री और हम सब के अप्री पुसकर सिंगी जामी जिस प्रकार से दिन राथ उत्तराखंड वादे बढ़ाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं स्वाइक तो यहां आना कई कारणों से यह विशेष्ट बन जाता है एक कारण तो यह है कि एक बार फिर से आप सब उत्तराखंड के साथ्चों से मिलने का आउसर मिलना है और दूसरा विशेष्ट कारण है कि आज हम सब टौंस ब्रिज इस्कूल में भारत के पहले शीफ आउप ुक्त बिखेष्ट Walker गों सब्सक्राइब करें अनावरा इस आउसर पर हुए है उसोसर भुष हम सब्सक्रान के लिख करते हैं है जब जनल नाम लिए तो गत्रुप से मिरे प्रति पठलता है वह याद अनकी तो जिर्म ने रक्शामध्य के रुप्प्र ऊप्राइब था ली वेक्ट इसके दूसरे दिन ही मैंने टेलिफोन उठांकर जनरल भीमें नाफजी ने को कहा कि कि मैं सियाचीन जानाशां आउं May ने सुचा कि या जाने की बात मैं करता हूं तो कम सब्सक्राइब दो तिन दिन का वर्तम लेगे अनों ने का सर कब जाना शाइब धान कि मैंने कहा टियारी हो तो मैं का कल भीन चुछ लेगो तो इनना कन पूरी तैयारी ने कि है और सच्मु मुझे हासिल कर रहे हैं आज भी वह हमारे इस परती पड़ल पर पुरी तरह से अंकित है उस दिन की याद पूरी तरह से मुझे तरुपा जाए और उनके व्यक्तित्तों के बारे में उत्राखंड के लोग ही नहीं मैं तो कहता हूं कि देश कि जितने भी जागुप वह अच्छी तरफ उनके बारे में यहांते हैं और इसकारकम में आप लोगों ने मुझे सीज्ट के रूप में आमंत्रित किया है इसके लिए मैं आज जब मैं आप सबके भी जहां पर उपसित हुआ हूं तो मैं एक दोस्त वर्गी विपिन रावज जी की मुर्टी के अनावरण की उपर आप सब कुछ बातें करना चाहूं हूं और दूसरा मैं इस मुद्दे पर भी बात करना चाहूं हूं आखिर इस मुर्थी के कि जगह क्यों है आसे साथियों मुर्थियों का हमारी संस्रुष में बहुती हिसे सभी शुकार करेगे मुर्थी चाहे किसी भी कि किसी की फिए को प्रफम दरश्टिया देखने में यही लगता है वह बस एक मुर्थी है एक स्टैचु लेकिन एक इस ने ज़ुल में सम्रद त्द्र विराशत के रूप में इतिहाद के कि से के निलता भविष्य की प्रेणा के मूर्तियों का मैं मनता हूं एक बढ़ा भाटत कि वो थिया हमारे इतिहाद करें इसमर्टि आधर्श के रूप में लंबे समय तक हमारे बीच यह जीवित रही है हमारी को पूरी संस्कृती ही मुर्थियों के इर्द इर्द भूंगती है मुर्थियों का महत्वर भला हम मुर्थि पूर्जकों से जाला अच्छी तरीके से और कौन दूसरा कमशक्ता है हमारे लिए मुर्थियों या प्रेणा का ये क्यंद्रों की हैं वह मुर्थियों भला ही हमेरे वीश नहीं है लेकिर इस मुर्थी के मार्द्यम से हम उनकी च्छबी को देख वारे हैं जिस मुर्थकार ने यह मुर्थी बनाई है बहुत अच्छी मुर्थी बनाई है जीवन को मुर्थी बनाई है जीवन को मुर्थकार को भी और रहाई जैना शुक्त और प्रत्मा देख रहे के बाद मै यह मसूस कर रहा था कि स्वर्गी विपिल रावजी इस तमें हम लोगों के बीच मोई ऐसी अलबोटी ओर रही है चाथियों किसी भी मुर्द की अस्थापना जब होती है तो पूसके पीछे सवावी कुछ से कई कारा होते हैं जैसे हमेरी स्वर्गी विपिल रावजी की मुर्दी अस्थापना के उद्देश्यों को देखें तो हम पाएंगे कि जनरल रावज के वैलूज को समाज में और अधिक मुखरता के साथ सामने लाने की ज़रूर थैंग और मैं विश्यतर उसे बच्चों से कहना चाहता हूं कि शचाहें पर जूस्ट में मेंं और जुने की वेलोज क्या थी ह Sindром एक से रिवकारी को रूप में खालते हैं कि उत्तरा खंड के रहने वाले इस रूप में जाते हैं इफदेश के आर्वी चीफ रहे हैं इस रूप में जाते हैं लेकिन जनरल में में रावट को साथ काम करते हैं जो कुछ भी उनके बारे में अन्वों में मैंने किया है कि उनके अंदर सौर्य, साहस और सालिंता तीनों का अधवत संद्वता हैं शौर भी था, साहस भी था और शालिंता भी और यह तीनु चीजह तीने डारे मैं तीनों चीजह पिस के अंदर हो तयक्तुए हैं इस पीरिश् सब्सक्रारा जो आध्या हैं यहां मैं अध्याकं कि बात कर रहा हूं साहज録्स कि यह वानते हो रहता हैं कि मंद्र relative r यही स्प्रेशियल होगा, वही वहाद़्व होगा। जो इस्प्रिश्वल हो तो वही शालीद हो जो इस्प्रिश्वल नहीं है ना उसके अंदर शावर हो सब्सक्राइब ना शाहत हो पर ना शालीद ना आप यह कहेंगे कि की साथार पर पर आप यह वाद कह रहें मेरा मालना है कि मन्दर बस्यान में जाना एक उसका बांट यहां अप्सक्राइब अध्याद हो चला जाएगा उसी रेशियों में उसी अनपाथ में आपकी आध्यात्मिक उशाई भी बढ़ती चली जाएगे मन का बढ़ावाना मन बढ़ा होगा का आप चाहे जिसे प्रकाद्धी परिश्टी होगी आप सुख की अनुद करेंगे आनंद की अनुद करेंगे और जितना ही मन बढ़ा होता चला जाएगा उतने ही अधीक आनंद की आप अनुद कर एक बात हमारे हाँ क्याई गई है कि छीवन में परवानन्द की प्राप्ति यानि मोख्ष की प्राप्त यूबात कहीं है होच बहुत बड़ी बंग रोग कोते हैं उन्हें मोख्ष की प्राप्ति तो मैं कहता हूं जमने विपर आवजी आज हमारे बीश नहीं है, भलही प्रतिक जाकर मौने मंदर में पुल्या नहीं किये हुए, जिस डाइतुपा उन्होंने दर्भन किया है, और जो शहीर हुए थे, उनको मौक्ष की प्राप्ति निश्चित्रूप से हुए हुए हुए, थोड़ी देर के लिए समझे लो कि आपका मन एक सर्किल पर थोड़ी जर्मालों, एक सर्किल और मैं यह कह रहा हूं, इस मन यानि इस सर्किल, इसका सर्कुम्फरेंस यतना ही बढ़ाते चले जाओं कि उसी रेशियों में, सुख की मात्रा, आनंद की मात्रा बढ़ती चली जाएंगी, यानि यानि में च्निखन उसी रेशियों में बढ़ता चाहेंगा। आप अब इस यदी से मैंथमेटिकल इक्वेशन के कहना हो इसे मैंथमेटिकल इक्वेशन में कहना हो तो हम इस प्रकार से कहते हैं कि इस उक्षक विश मन इस अब्सक्राइब तू कि प्रकंचु अब्सक्राइबास, इस और शुक्त्तमरण कि अब्सक्रण्स विश मत्कु अधमेटिक तु आ satisf ए बिश्मेटन इस और खडूणधूद्ट ा शुक्त्तमरण को इस दिर की-षद सुट्य का बशबंद की न raisingन हो तुक परमानन्न, not my magnitude of परमानन्न, क्कोई परमानन्न का कोई magnitude नहीं है, इसे लिए मैंने कहा कि जंदर दिप्लिट ना बच्जी